यह सेहत के लिए भी उतनी ही फायदे मन्द होती है लेकिन विज्ञानिकों ने इसकी एक और खूबी का पता लगा लिया है जादपूर विश्वे विद्याले कोलकता के विज्ञानिकों ने मचलियों के फिन यानि की पंकों से उर्जा उत्पन करनी की दखनीक विक्सित्की है जिसके बाद इसका इस्तिमाल पेस मेकर बनाने में किया जा सकता है भारत का मचली प्रेम जग जाहिर है देश के मचली प्रेम हर रोज भारी संख्या में मचली को अपना आहार बनाते हैं यही मचली उर्जा उत्पादन का साधन बन जाए तो कैसा रहे मचलियों से उत्पन कच्रे से उर्जा तयार करना मुम्किन है सुनने में ये बिलकुल सपने जैसा लगता है लेकिन कोलकाता के जादव पुर विश्व विद्याले में शोद करताओं की एक टीम ने इस सपने को सच कर दिखाया है टीम में शामिल सुजय कुमार खोश और दीपांकर मंडल ने ऐसी तकनीकी विक्सित की है जिसमें मचलियों की पंखों के जरिये इलेक्ट्रोनिक सामानों को उर्जा पहुचाई जा सकती है दरसल मचलियों की पंखियों में कोलाजन फाइबर पाया जाता है जिसमें उर्जा पैदा करने की ख्षमता होती है नई तक्नीकी में जब इन पर बाहर से यांत्रिक दबाव डाला जाता है तो इससे बिजली पैदा होती है अध्यायन के दौरान पहले शोद करताओं ने मचलियों की पंखियों को लचीला और पारदर्शी बनाने के लिए प्रसंस्क्रित किया इसके लिए हर पंखी से दो इलेक्ट्रोड जोड़कर उन पर परत चड़ाई गई ये पाया गया कि इन पर यात्रिक दबाव डालने और इन्हें गती फ्रदान करने पर उर्जा उत्पन होती है गती प्रदान करने के लिए सामान ने छंजनाहट और दिल की धड़कन परयापत है उम्मीद है कि बायो पीएचो एलेक्ट्रिक नानो जेनेरेटर नाम की इस तक्नीकी का भविश्र में काफी इस्तमाल हो सकता है लुए प्रदान कि लाम second फूइप बाय ने थासी फूब जानोट क में अकूब गेड़ पैक्रिपक्त कर ल bakeณ प्रदान की संसरूबार कि जशन को है इस तकनीकी का विकास पर आधारित पेसमेकर्स के लिए किया जा सकता है ऐसा उपकरण एक बार स्थापित करने पर दिल की धड़कन से ही उर्जा प्राप्त करती रहेगी और जब इसकी जरूरत नहीं होगी तो खुद बखुद खत्म हो जाएगी अप्लाइट फिजिक्स में छपे रिसर्च के आधार पर हर इत उर्जा उत्पन करने के नए रास्ते खुल सकते हैं जिसमें ना सेर्फ कच्रे का निश्पादन शामिल होगा बलकि उर्जा उत्पादन के भी नए रास्ते खुलेंगे जिसमें बलकिक्षणड़ भी उत्पादन शामिल होगा जशवजगे